इस वीडियो में आप लोग को बिहार एसटीटी से संबंधित छठे चरण नियोजन से संबंधित और दिसंबर और जनवरी सीटेट से संबंधित बहुत ही बड़ी न्यूज़ अपडेट देने वाला हूं। अतः आप वीडियो के लास्ट तक बने रहे और जानें पूरी न्यूज़ को अच्छी तरीके से। सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं एसटीटी न्यूज़ न्यूज़ से संबंधित। आज मैं सबसे पहले उन लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूं जिन्होंने कल के ट्विटर अभियान को इतनी अच्छी तरह से सफल बनाया। आपका कल का परिणाम आज देखिए सभी न्यूज़पेपर के हेडलाइन में छपा हुआ है और थोड़ी सी जानकारी मैं आप लोगों को इस आर्टिकल के माध्यम से बता देना चाहता हूं। देखिए, दिन भर ट्वीट पर justice for B S T T दो हज़ार उन्नीस ट्रेंडिंग करता रहा। एस टी टी दो हज़ार उन्नीस अभ्यर्थियों ने ट्विटर पर उठाई सभी पास अभ्यर्थियों की नियुक्ति की मांग। इसमें सभी अभ्यर्थियों ने यह मेंशन किया है, अपने आवाज़ को आगे बढ़ाया है कि 2019 में सैंतीस हज़ार तीन सौ पैंतीस पदों की बहाली के लिए परिणाम प्रकाशित किया गया, जिसमें अस्सी हज़ार चार सौ दो विद्या दो अभ्यर्थियों सफल हुए। सफल अभ्यर्थियों को नौकरी का हवाला देकर शिक्षा मंत्री ने अभी तक मौन उदासीन रवैया दिखा रही है। इसके लिए अभ्यर्थियों ने आक्रोश होकर अपना होप खोकर आगे ट्विटर अभियान चलाया और बहुत सारा कैंपिंग किए। फिर भी शिक्षा विभाग को यह नज़र नहीं आ रही है कि अभ्यर्थी कितने परेशान हैं और हमारे राज्य की शिक्षा व्यवस्था किस चरम सीमा तक चली गई है। अतः मैं अपने इस वीडियो के माध्यम से शिक्षा मंत्री और बिहार के दिग्गज नेता से आगे आवाज़ बढ़ाना चाहता हूं कि आप किसी भी तरह इस 2019 एसटीटी अभ्यर्थियों का बहाली कर और हमारे राज्य की शिक्षा व्यवस्था को सुधारें। चलिए मैं आज आपको आगे बताता हूं कि छठे चरण नियोजन से संबंधित क्या न्यूज़ है। चयनित शिक्षक अभ्यर्थियों को दोबारा नहीं मिलेगा मौका। जो भी अभ्यर्थी अपना काउंसलिंग करा चुके हैं उसको फिर से काउंसलिंग कराने का मौका नहीं दिया जाएगा। अगर आप करते हैं तो ऐसा राजेंद्र कुमार सिंह ने बताया है कि उसकी नियोजन रद्द की जाएगी, कर दी जाएगी। देखिए, शिक्षा विभाग ने साफ किया है कि शिक्षक नियोजन ने एक बार चयनित अभ्यर्थियों को दोबारा मौका नहीं दिया जाएगा। प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर राजेंद्र कुमार सिंह ने कहा है कि ऐसा करने वाले अभ्यर्थियों की नियुक्ति रद्द की जाएगी, अथवा उसको नियुक्ति पत्र नहीं दिया जाएगा, वो अपना नौकरी से हाथ धो लेंगे। आगे देखिए, दिसंबर सीटेट अभ्यर्थियों ने, महिला अभ्यर्थियों ने अपने हाथों पर मेहंदी रचाकर सरकार से यह मांग की है कि हम लोगों की बहाली भी किसी तरह सातवें चरण में को जल्दी निकाल कर ले लिया जाए। यह बहुत ही शर्मनाक सवाल सवाल देखने को मिल रहा है कि महिला अभ्यर्थियों ने महिला अभ्यर्थियों ने हाथों में सजाई बेरोजगारी की मेहंदी। शादी के बजाय बहनों के हाथों में सजी बेरोजगारी की मेहंदी। सीटेट दिसंबर 19 जनवरी 21 में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के सातवें चरण में नियोजन की मांग लेकर अनोखा अभियान चलाया, जहां महिलाएं अभ्यर्थियों ने मेहंदी से हाथों पर नियोजन की मांग सजाई। रविवार को ट्वीट पर ट्विटर पर यह अनोखा मेहंदी अभियान छाया छाया रहा। अतः मैं सभी नेतागण एवं शिक्षा मंत्री से अनुरोध करता हूँ कि दिसंबर सीटेट और जनवरी सीटेट को भी इस सातवें चरण बहाली को जल्दी निकालकर किसी न किसी तरह इसको भी नियोजित कर लिया जाए। चलिए आगे देखते हैं अगले न्यूज़ को। अगला न्यूज़ है, ढाई लाख की टीटी प्रमाण पत्र फर्जी। देखिए, प्राथमिक शिक्षकों शिक्षकों के चौरानवे हज़ार पदों के लिए आए करीब दस लाख आवेदन, फर्जी प्रमाण पत्र आवेदन पर प्राथमिकी दर्ज करने का आदेश। सभी जिलों के डीओडी के साथ वीडियोग्राफी कॉन्फ्रेंसिंग में हुआ खुलासा। ढाई लाख के टीटी प्रमाण पत्र फर्जी, देखिए बहुत ही बड़ी यह बिहार की समस्या देखकर सबको घिन आती है। इसी वजह से अभी तक इतनी बहाली पड़ी हुई है। गोपालगंज में दस हज़ार के टीटी प्रमाण पत्र फर्जी निकले गए। दस लाख अभ्यर्थी आवेदन किए थे, जिसमें ढाई लाख अभ्यर्थी टीटी प्रमाण पत्र उसका फर्जी पकड़ाया गया। इस पर होगी कार्रवाई और इसको नहीं मिलेगी नियुक्ति पत्र। चलिए, अगर आप चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और मेरे Telegram channel से जुड़ जाइए। Thanks for watching this video, please subscribe my.